ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 12 जून 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे बाब उस रत में आते हैं जिसने पहले पहले भक्ति शुरू की जो नमबर वन पूजे था फिर पुजारी बना है ये राज सबको इस पश्ट करके सुनाओ मीठे बच्चे बाब उस रत में आते हैं जिसने पहले पहले भक्ति शुरू की जो नमबर वन पूजे था फिर पुजारी बना है ये राज सबको इस पश्ट करके सुनाओ प्रश्न बाब अपने वारिस बच्चों को कौन सा वर्षा देने आये हैं उत्तर बाब सुक शान्ती प्रेम का सागर है यही सारा खजाना वह तुम्हें विल करते हैं ऐसा विल कर देते जो 21 जन तक तुम खाते रहो खुट नहीं सकता तुम्हें कोडी से हीरे जैसा बना देते हैं तुम बाब का सारा खजाना योगबल से लेते हो योग के बिना खजाना नहीं मिल सकता है ओम शान्ती शिव भगवान वाच अब शिव भगवान निराकार को तो सभी मानते हैं एक ही निराकार शिव है जिसकी सब पूजा करते हैं बाकी जो भी देधारी हैं उनका साकार रूप है पहले पहले निराकार आत्मा थी फिर साकार बनी है साकार बनती है, शरीर में प्रवेश करती है तब उनका पार्ट चलता है. मूल वतन में तो कोई पार्ट है नहीं, जैسे एकटर्स घर में हैं तो नाटक का पार्ट नहीं. स्टेज पर आरने से पार्ट बजाते हैं आत्माई भी यहां आकर शरीर द्वारा पार्ट बजाते हैं पार्ट पर ही सारा मदार है आत्मा में तो कोई फर्क नहीं है जैसे तुम बच्चों की आत्मा है वैसे इनकी आत्मा है बाप परम आत्मा क्या करते हैं? उनका आक्यूपेशन क्या है वो जानना है कोई प्रेजिडेंट है राजा है ये आत्मा का आक्यूपेशन है न ये पवित्र देवताएं हैं इसलिए इनको पूजा जाता है अभी तुम समझते हो ये पढ़ाई पढ़कर लक्षमी नारायन विश्व के मालक बने हैं किसने बन भी सिफलाते हैं कितनी सहझ है इसको कहा जाता है राज-योग बाप को याद करने से हम सतोप्रधान बन जाते हैं बाप तो है ही सतोप्रधान उनकी कितनी महमा गाते हैं भक्ति मार्ग में कितना फल दूद आदी चड़ाते हैं समझ कुछ नहीं देवताओं को पूजते हैं शिव पर दूद फूल आधी चड़ाते हैं, कुछ पता नहीं देवताओं ने राज किया, अच्छा शिव पर क्यों चड़ाते हैं उसने क्या करतवि किया है जो इतना पूजते हो देवताओं का तो फिर भी मालुम है, वह है स्वर के मालिक उन्हों को किसने बनाया, ये भी पता नहीं पूजा भी करते हैं, शिव की परंतु खयाल में नहीं कि ये भगवान है भगवान ने इन्हों को ऐसा बनाया है कितनी भक्ती करते हैं, हैं सब अंजान तुमने भी शिव की पूजा की होगी, अभी तुम समझते हो आगे कुछ भी नहीं जानते थे उनका occupation क्या है क्या सुख देते हैं कुछ भी पता नहीं था क्या ये देवताय सुख देते हैं भल राजा रानी प्रजा को सुख देते हैं परन्तु उन्हों को तो शुबाबा ने ऐसा बनाया न बलहारी उनकी है यह तो सिफ राजाई करते हैं प्रजा भी बन जाती है बाकी यह कोई का कल्याण नहीं करते हैं अगर करते भी हैं तो अल्पकाल के लिए अभी तुम बच्चों को बाप बैठ पड़ाते हैं उनको कहा जाता है कल्याण कारी बाप अपना पर्चह देते हैं मेरे लिंक की तुम पूजा करते थे उनको परमात्मा कहते थे परमात्मा से परमात्मा हो जाता है परंतु यह नहीं जानते कि यह क्या करते हैं बस सिर्फ कह देंगे कि वैसर व्यापी है नाम रूप से न्यारा है फिर उस पर दूदादी चड़ाना शोबता नहीं है आकार है तब तो उस पर चड़ाते हैं न, उनको निराकार तो कह नहीं सकते तुम से मनुष से आर्ग्यू बहुत करते हैं, बाबा के आगे भी आकर आर्ग्यू ही करेंगे फाल्तू माथा खपाएंगे, फायदा कुछ भी नहीं, ये समझाना तो तुम बच्चों का काम है तुम बच्चे जानते हो बाबा ने हमको कितना उंच बनाया है ये पढ़ाई है, बाब, टीचर बन पढ़ाते हैं तुम मनुष से देवता बनने के लिए पढ़ रहे हो देवी देवता हैं सत्यूग में, कल्यूग में होते नहीं, राम राज ही नहीं जो पवित्र रह सकें देवी देवता थे फिर वाम मार्ग में चले जाते हैं, बाकी जैसे चित्र दिखाए हैं ऐसे नहीं जगननात के मंदिर में तुम देखेंगे काले चित्र हैं बाप कहते हैं माया जीते जगत जीत बनो तो उन्होंने फिर जगत नात नाम रख दिया है उपर में सब गंदे चित्र दिखाए हैं देवताएं वाम मार्ग में गए तो काले बन पड़े उनकी भी पूजा करते रहते हैं मनुष्यों को तो कुछ पता नहीं कब हम पूजे थे चौरासी जन्मों का हिसाब किसी की भी बुद्धी में नहीं है पहले पूजे सतो प्रधान फिर चौरासी जन्म लेते लेते तमो प्रधान पुजारी बन पड़ते हैं रगुनात मंदिर में काला चित्र दिखाते हैं अर्थ तो उनका कुछ भी समझते नहीं अभी तुम बच्चों को बाप बैट समझाते हैं ज्यान चिता पर बैट गोरे बनते हो काम चिता पर बैट काले बन पड़ते हो देवताएं वाम मार्ग में जाकर विकारी बन पड़े हैं फिर उनका नाम देवता तो रख नहीं सकते वाम मार्ग में जाने से काले बन पड़े हो ये निशानी दिखाई है तुम जानते हो कि शिवावा तो काला बनता ही नहीं वे तो हीरा है जो तुमको भी हीरे जैसा बनाते हैं। वे तो कभी काला बनते नहीं। उनको फिर काला क्यों बना दिया है। कोई काला होगा उसने बैठ काला बनाया होगा। शिव बाबा कहते हैं हमने क्या दोस्ट किया जो मुझे काला बना दिया है, मैं तो आता ही हूँ सबको गोरा बनाने, मैं तो सदैव गोरा हूँ, मनुष्यों की ऐसी बुद्धी बन पड़ी है जो कुछ भी समझते नहीं, शिव बाबा तो है ही सबको हीरा बनाने वाला, मैं तो एवर गोरा मुसाफिर हूँ, मैंने क्या किया जो मुझे काला बनाया है, अब तुमको भी गोरा बनना है, उच पद पाने के लिए, उच पद कैसे पाना है, वै तो बाप ने समझाया है, पालो फादर, जैसे इसने बाबा ने सब कुछ बाप के हवाले कर दिया, फादर को देखो कैसे सब कुछ दे दिया, भल साधारन थे, ना बहुत गरीब, ना बहुत साहुकार थे, बाबा अभी भी कहते हैं, तुम्हारा खानपान बीच का साधारन होना चाहिए, ना बहुत उंच, ना बहुत कम, बाप ही सब शिक्षा देते हैं, ये भी देखने में तो साधारन ही आते हैं, तुमको कहते हैं, कहां है भगवान दिखाओ, अरे आत्मा बिंदी है, उनको देखेंगे क्या, ये तो जानते हो, आत्मा का साक्षातकार इन आखों से होता नहीं, तुम कहते हो भगवान पढ़ाते हैं, तो जरूर कोई शरीर धारी होगा, निराका कैसे पढ़ाएंगे मनुश्यों को तो कुछ भी पता नहीं है जैसे तुम आत्मा हो शरीर द्वारा पाट बजाते हो आत्मा ही पाट बजाती है आत्मा ही बोलती है शरीर द्वारा तो आत्मा वाच परंतु आत्मा वाच शोबता नहीं आत्मा तो वानप्रस्त वाणी से परे बाड़ी से परे सिर्फ आत्मा ही रह जाती है। बाड़ी में आना है तो शरीर जरूर चाहिए। बाप भी ग्यान का सागर है तो जरूर किसे के शरीर का आधार लेगा न। उसको रथ कहा जाता है। नहीं तो वह सुनाए कैसे। बाप पतित से पावन बनने लिए सिक्षा देते हैं। प्रेणा की बात नहीं ये तो ग्यान की बात है। वह आए कैसे। किस के शरीर में आए। आएगा तो जरूर मनुष्य में ही। किस मनुष्य में आए। कोई को पता नहीं है सिवाय तुम्हारे। रचैता खुद ही कौन सा है। बहुत मनुष्य मुझे हुए हैं। किस किस का रथ बना देते हैं। जानवर आदी में तो आना सकें। बाप कहते हैं मैं किस मनुष्य में आऊं। ये तो समझ नहीं सकते। आना भी भारत में ही होता है। भारत वासियों में भी किस के तन में आऊं। क्या प्र त्रत में आना है ये तो है ही रावन राज गायन भी है दूर देश का रहने वाला ये भी बच्चों को पता है कि भारत अविनाशी खंड है उसका कभी विनाश नहीं होता अविनाशी बाप अविनाशी भारत खंड में ही आते हैं किस तन में आते हैं वे खुद ही बताते हैं और तो कोई जानना सके, तुम जानते हो, कोई साधू महात्मा भी आना सके, वह हैं हट योगी, निवरती मार्ग वाले, बाकी रहे भारतवासी भक्त, अब भक्तों में भी किस भक्त में आए, भक्त पुराना चाहिए, जिसने बहुत भक्ती की हो, भक्ती का फल भगवान को द फिर हैं, कहेंगे ये बड़ा भक्त है, इसमें आना चाहिए, ऐसे तो बहुत भक्त बन पड़ते हैं, कल भी कोई को वेराग्याए, भक्त बन जाए, वै तो इस जन्म का भक्त हो गया ना, उसमें आएंगे नहीं, मैं उसमें आता हूँ, जिसने पहले पहले भक्ती शुरू की द्वापर से लेकर भक्ति शुरू हुई है ये हिसाब किताब कोई समझ न सके कितनी गुप्त बाते हैं मैं आता हूँ उसमें जो पहले पहले भक्ति शुरू करते हैं नंबर वन जो पूज था वही फिर नंबर वन पुजारी भी बनेगा खुद ही कहते हैं ये रत ही पहले नंबर में जाते हैं फिर चौरासी जन भी यही लेते हैं मैं इनके ही बहुत जन्मों के अंत के भी अंत मैं प्रवेश करता हूँ इनको ही फिर नंबर वन राजा बनना है यही बहुत भक्ति करते थे भक्ति का पल भी इनको मिलना चाहिए ब बच्चों को कि देखो ये मेरे पर वारी कैसे गया, सब कुछ दे दिया, इतने धेर बच्चों को सिखलाने के लिए धन भी चाहिए, इश्वर का यग्यरचा हुआ है, खुदा इसमें बैठ रूद्र ज्ञान यग्यरचते हैं, इसको पढ़ाई भी कहा जाता है, रूद्र श्वर बाबा जो ग्यान का सागर है, उसने यग्यरचा है ग्यान देने के लिए, अक्षर बिलकुल ठीक है, राजश्व स्वराज पाने के लिए यग्य, इसको यग्य क्यों कहते हैं, यग्य में तो वह लोग आहुती आदी बहुत डालते हैं, तुम तो पढ़ते ह आहुती क्या डालते हो, तुम जानते हो, हम पढ़कर हुश्यार हो जाएंगे, फिर ये सारी दुनिया इसमें स्वाहा हो जाएगी, यग्य में पिछाडी के टाइम जो भी सामगरी है, सब डाल देते हैं, तुम बच्चे अब जानते हो, हमको बाप पढ़ा रहे हैं, बाप है तो बहुत साधारण मनुष्य क्या जाने उन बड़े-बड़े आदमियों की तो बहुत बड़ी महемा होती है बाप तो बहुत साधारण सिंपल बठा है मनुष्यों को कैसे पता बड़े यह दादा तो जोहरी था शक्ति तो कोई देखने में नहीं आती, सिर्फ इतना कह देते इसमें कुछ शक्ती है, बस यह नहीं समझती कि इसमें सर्व शक्तिमान बाप है, इसमें शक्ती है, वह शक्ती भी आई कहां से है, बाप ने प्रवेश किया न, जो उनका खजाना वह ऐसे थोड़े दे देते हैं, तुम योगबल से लेते हो वह तो सर्व शक्तिमान है ही, उनकी शक्ती कहां चली नहीं जाती, परमात्मा को सर्व शक्तिमान क्यों गया जाता है, ये भी कोई जानते नहीं, बाप आकर सब बातें समझाते हैं, बाप कहते हैं, जिसमें प्रवेश करता हूं, इसमें तो पूरी जंक चड़ी हुई थी, पुराना देश, पुराना शरीर, उसके बहुत जन्मों के अंत में आता हूँ कट तो चड़ी है, वह कोई उतार न सके कट उतारने वाला एक ही सद्गुरु है, वह एवर प्योर है यह तुम समझते हो, यह सब बुद्धी में बिठाने लिए भी टाइम चाहिए तुम बच्चों को बाप सब विल कर देते हैं, बाप ज्यान का सागर, शांती का सागर है सारा विल कर देते हैं बच्चों को, आते भी पुरानी दुनिया में हैं, प्रवेश भी उसमें करते हैं जो हीरे जैसा था फिर कोडी जैसा बना वो भल इस समय करोड़ पती है परन्तु अल्पकाल के लिए सबका खलास हो जाएगा वर्त पाउन तो तुम बनते हो अभी तुम भी स्टूडेंट हो ये भी स्टूडेंट है ये भी बहुत जन्मों के अंत में हैं कट चड़ी हुई है जो बहुत अच्छा पढ़ते उसमें ही कट चड़ी हुई है वही सबसे पतित बनते हैं उनको ही फिर पावन बनना है ये ड्रामा बना हुआ है बाप तो रियल बात बताते हैं बाप है टूथ वो कभी उल्टा नहीं बतलाते ये सब बाते मनुष्य कोई स समझ न सकें तुम बच्चों बिगर मनुष्यों को कैसे पता बढ़े अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला मुष्टी होस समभालना है, पूरा वारी जाना है, खान पान, रहें सहन, बीच का साधरान रखना है, ना बहुत ऊच, ना बहुत नीच, दूसरा, बापने जो सुख शान्ती, ज्यान का खजाना विल किया है, उसे दूसरों को भी देना है, कल्यार काडी बनना है, वर्दान पवित्रता की गुयता को जान, सुख शान्ती संपन बनने वाली महानात्मा भव पवित्रता के शक्ती की महानता को जान, पवित्र अर्थात, पूज देवात्माएं अभी से बनो, ऐसे नहीं की अंत्में बन जाएंगे, ये बहुत समय की जमा की हुई शक्ती अंत्में काम आएगी, पवित्र बनना कोई साधारण बात नहीं है, ब्रह्मचारी रहते हैं, पवित्र बन गए हैं, लेकिन पवित्रता जन्नी है, चाहे संकल्प से, चाहे प्रवर्ती से, वायु मंडल से, वाडी से, संपर्क से शांती की जन्नी बनना है इसको कहते हैं महानात्मा सिलोगन उची इस्तिती में इस्तित हो सर्वात्मा को रहम की द्रश्टी दो वाइब्रेशन फैलाओ अच्छा ओम शांती ओम शांती ओम शांती